हेलो दोस्त, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सभी ठीक होंगे। आज हमें गाड़ी सीखते सीखते तीसरा दिन स्टार्ट हुआ है। हमने पहले दो दिन में गाड़ी चलाना सीखा है। पहले दिन में हमने बेसिक गाड़ी के फंक्शनों के बारे में और पहले गियर में गाड़ी चलाना सीखा था। दूसरे दिन हमने कैसे गाड़ी की स्पीड बढ़ाना है, कहाँ पर ब्रेक लगाना है, पहले क्लच दबाना है या पहले ब्रेक दबाना है, उसके बारे में सीखा था। आज हम सीखेंगे गाड़ी के मिरर से आगे पीछे के मिरर से कि हम कैसे जज करें कि गाड़ी हमारी कितने स्पेस में से निकल जाएगी। जब पीछे से कोई गाड़ी आ रही है तो वो कितनी नज़दीक है, हम अपनी गाड़ी को लेफ़्ट राइट टर्न ले सकते हैं या नहीं ले सकते, कितना स्पेस होना चाहिए। और हम आगे हमारे कोई trafic आ रहा है, गाड़ी आ रही है, कोई ऐसी जगह जहाँ कोई दीवार आ रही है, हमें उससे टकरा ना जाए गाड़ी, इसलिए हमें पहले रोकना है। तो कैसे judgment करेंगे कि हमारी गाड़ी किसी दीवार में ना लग पाए, किसी आदमी को लग ना पाए। तो ये आज की वीडियो में हम यही सीखेंगे। गाड़ी चलाना तो हमें आ जाता है, लेकिन हमें judgment करना नहीं आता। हम आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप गाड़ी की judgment को जज कर सकते हैं, कैसे आप आगे के मिरर से बैक साइड को, लेफ़्ट को, राइट को, पीछे से आ रही गाड़ी को कैसे जज कर सकते हैं, वो गाड़ी हमारे कितना नज़दीक है, कितना दूर है। तो गाड़ी चल रही है, आपको आगे से देखना है। देखिए आप वीडियो में देख रहे होंगे, तो यहाँ से ये पॉइंट आ गया हमारा, ये पूरा एरिया बन गया। जैसे यहाँ से हाथ जा रहा है यहाँ तक, चार फुट की गाड़ी है। इससे आगे कुछ हम इधर इस साइड बैठे हैं, कुछ उस साइड है। तो हमें आगे की judgment, हम रोड पर जा रहे हैं, लिंक रोड पर हैं या two way four way road पे हैं, तो हमें कैसे पता चलेगा। सड़क के ऊपर पट्टी सी बनी होती है वाइट कलर की, तो उसकी judgment कैसे करें कि हमारी गाड़ी उससे बाहर जा रही है, उसके अंदर जा रही है। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले ये गाड़ी का सेंटर पॉइंट होता है, यहाँ से बिल्कुल गाड़ी का सेंटर पॉइंट है, और सेंटर पॉइंट के हिसाब से आप यहाँ पर कोई भी निशान लगा सकते हैं। जैसे कि हमने, हमारे पास कुछ लगाने के लिए निशान तो नहीं था, कुछ रखने के लिए नहीं था, लेकिन हमने क्या किया, एक कागज़ का टुकड़ा रख के आपको समझाने के लिए ऐसे सेंटर पॉइंट बना लिया। जहाँ से गाड़ी का सेंटर पॉइंट रहता है और आप देखिए यहाँ से आपकी गाड़ी को सामने से आपको वाइट लाइन दिखेगी यहाँ से। यहाँ हमारे पास अभी ग्राउंड है, यहाँ पर आपको बताने के लिए कोई निशान नहीं है। कोशिश करेंगे हम कोई आपको कोई ऐसा पॉइंट निशान दिखाएं जिससे आप आसानी से समझ सकें, लेकिन खाली आप पहले ऐसे ही समझने की कोशिश कीजिए। ये निशान के आप ये पॉइंट दिख रहा है आपको, आगे की जजमेंट आपको करना है, कहाँ तक हमारी गाड़ी जाएगी, कहाँ तक हमारी गाड़ी को नहीं लेके जाना, कितने स्पेस में से निकल जाएगी। तो ये पॉइंट को आपको देखना, यदि आपकी गाड़ी वाइट लाइन से, जैसे आगे वाइट लाइन आ रही है रोड के ऊपर, आपकी गाड़ी इस पॉइंट से बिल्कुल सेंटर में है, ये बिल्कुल वाइट लाइन की सीधी है, तो मानो आपकी गाड़ी वाइट लाइन के बिल्कुल करीब है। ठीक है, आप गाड़ी को इस पॉइंट को वाइट लाइन से इधर नहीं लेके जाएंगे। यदि वाइट लाइन इस तरफ आ रही है तो मानो आपकी गाड़ी रोड से नीचे उतर रही है, वाइट लाइन से दूसरी तरफ जा रही है, रॉन्ग साइड जा रही है। तो आपको क्या करना है, यहाँ तक ये सेंटर पॉइंट है, सेंटर पॉइंट के पास ही आपको गाड़ी रखना, तो आपकी गाड़ी वाइट लाइन के जो राइट रोड के left side होती है उस साइड से आप बिल्कुल ऊपर चल रहे होंगे। यदि आपकी गाड़ी यहाँ चल रही है तो आप उस वाइट लाइन के अंदर चल रहे हैं, आप सेफ जोन में चल रहे हैं। ऐसे ही आपको इस तरफ की वाइट लाइन को जो आपकी राइट लाइन right side की होती है उसको कैसे गैस करना है, तो आपका ये सामने वाला जो पिलर रहता है, इसे हम पिलर बोलते हैं, ये पिलर है, इसके बिल्कुल सामने, इसके बिल्कुल सामने आप देख रहे हैं वीडियो में थोड़ा सा एक निशान सा दिखाई दे रहा है, जैसे हमारे ये फिंगर को बिल्कुल सामने ये वाला ये निशान दिखाई दे रहा है, तो मानिए कि यहाँ तक आपकी गाड़ी चल रही है। तो आपको वाइट लाइन का यदि राइट की साइड को देखना है तो आपको इस पिलर के बिल्कुल सामने देखना है। तो आपको गाड़ी सिर्फ यहाँ से लेकर और यहाँ तक ही गाड़ी चलाना है। देखने में आप सोच रहे होंगे कि गाड़ी के अंदर से तो सिर्फ ये ढाई दो फुट का ही रास्ता जगह बन रही है, लेकिन आपको अंदर बैठे हुए ऐसा महसूस हो रहा है, यदि आप इसको इसी बाहर के तरफ से देखेंगे तो ये ऐसे कॉर्नर बन जाता है, तीखा तिरछा बन जाता है। ये पॉइंट है जो सेंटर पॉइंट हमने बनाया है, लिया है इसको, इसके आगे देखेंगे तो बिल्कुल आपको गाड़ी का यहाँ से देखिए, यहाँ से गाड़ी का वो कॉर्नर दिख रहा है, जहाँ पर जहाँ हमारा फिंगर जा रहा है वो कॉर्नर दिख रहा है, वहाँ पर गाड़ी का लास्ट पॉइंट है, स्टार्टिंग उधर आगे का फ्रंट का, ठीक है। तो इधर से आप देख रहे हैं तो ये देखिए हमारा फिंगर दिख रहा है, यहाँ से आ रहा है, तो यहाँ पर ये फिंगर दिख रहा है ना, ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर उसका लास्ट पॉइंट है, तो गाड़ी यहाँ से चलेगी। और हमारा फिंगर देखिए कहाँ से है, यहाँ से। मानिए आप अपने यहाँ से ये जजमेंट करना कि गाड़ी आपकी ऐसे इतनी स्पेस में से निकल जाएगी। और पीछे का पीछे का गाड़ी आ रही है, कितनी दूर है, तो आप यहाँ से चेक करेंगे। ये मिरर लगा हुआ है जो सेंटर मिरर रहता है, इसको आप अपनी सीट के मुताबिक पहले आप अपनी सीट को एडजस्ट करेंगे, उसके बाद अपनी हाइट के मुताबिक इसको सेट करेंगे। तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि पीछे से आपको दिख रहा होगा कि पीछे में से स्पेस है। वैसे हम खुली जगह में खड़े हैं जहाँ पर कोई भी गाड़ी नहीं आ रही, कोई रोड पे trafic नहीं है, तो इसीलिए देखिए पीछे से पूरा आपको मिरर के बीच में से दिख रहा होगा। और इसमें बीच में एक बत्ती है, रेड बत्ती है जो सेंटर पॉइंट में दिख रही है, आपको उसका ध्यान रखना होगा। साइड में साइड में ये मिरर है, ठीक है, तो आपको इसको एडजस्ट करना है। जैसे इसमें दिख रहा होगा आपको इसके बिल्कुल ये जहाँ हमारा फिंगर आ रहा है, ये देखिए हम फिंगर हिला रहे हैं, वहाँ पर ये पॉइंट आ रहा है। आपको इस इसका कॉर्नर, जो ये कॉर्नर है मिरर का, इसको इसके बिल्कुल सामने रखना है, यहाँ पर सेट करना है। यहाँ पर सेट करने से क्या होगा कि आपको पूरा गाड़ी पीछे से निकलता हुआ आता हुआ सभी दिखेगा, ठीक है। तो और आपको ज़्यादातर गाड़ी चलाते समय आगे का और आपको ये ये मिरर आप कम देख सकते हैं। क्या होता है कि इसके ऊपर तो आपका हर समय ध्यान रहता है, आप जब भी गाड़ी चला रहे हैं सामने देख रहे हैं तो बिल्कुल बगल में है आपके, बिल्कुल पास में है, तो आप आसानी से इसे देख सकते हैं। लेकिन उस मिरर की तरफ आप कम ध्यान देते हैं तो गाड़ी हमारी left side ज़्यादा चली जा रही है। जा हमने गाड़ी को पास किया है, हम किसी गाड़ी के आगे गाड़ी लेकर जा रहे हैं तो उसको पास करते हैं, तो हमें इस मिरर में देखना होता है। इसमें पता चलता है कि हमारी गाड़ी में और उसकी गाड़ी में कितना स्पेस है, हमें कितना टर्न लेना चाहिए, कितना नहीं लेना चाहिए, ऐसे सभी उसी मिरर से हमें पता चलता है। तो ज़्यादातर उस मिरर पर भी हमें ध्यान देना चाहिए। और उसके बाद ये आपका right side का मिरर है, इसमें हमने निशान लगा दिया है। आपको पीछे से गाड़ी आते स, आने का कैसे पता चलेगा, उसके लिए हमने इसको दो पार्ट पार्टिसिपेंट कर दिया है। इसमें right side का आपको मिरर में हमने पार्टिसिपेंट किया हुआ है, उसमें एक लाइन सी लगाई है, इसको दो भागों में बांट दिया। अब पीछे से गाड़ी इसका भी सेट करना है कि आपको इसको आपको बिल्कुल जो आप गाड़ी का बैक साइड का हैंडल से सेट करना है, इस ऐसे आपको गाड़ी के पीछे से आने का पता चलता है। तो देखिए यदि आपकी गाड़ी, हम दिखा रहे हैं इस साइड में, देखो ये ये बना हुआ है ना पॉइंट, यहाँ पर हमारा आपको मिरर में फिंगर दिख रहा है, इस साइड में, इस साइड में गाड़ी आ रही है, तो मान लो आपकी गाड़ी गाड़ी से दूसरी गाड़ी जो पीछे से आ रही है वो काफ़ी स्पेस पर है, पीछे है, तो आप आप left side या right side टर्न लेना चाहते हैं, left side तो आप ले ही सकते हैं, right side भी टर्न लेना सकते लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। यदि आपके मिरर में गाड़ी पीछे से आ रही गाड़ी इस साइड में दिखाई दे रही है तो आप right side में टर्न नहीं ले सकते, क्योंकि वो गाड़ी आपके बिल्कुल नज़दीक है। यदि आप गाड़ी को टर्न लेंगे, right side में आप गाड़ी को लेंगे तो आपकी गाड़ी पीछे वाला आपकी गाड़ी को ठोक देगा, आपकी गाड़ी गाड़ी में लग जाएगा, तो आपका भी नुकसान होगा और दूसरी की गाड़ी का भी नुकसान होगा। तो आपको ये ध्यान रखना है, इस मिरर का यही ध्यान रखना है कि आपको इसको दो भागों में पार्टिसिपेट करना है। मान लो स्टार्टिंग में आप इसके ऊपर कोई निशान लगा सकते हैं, लेकिन बाद में आप धीरे धीरे जजमेंट करना सीख जाएंगे। तो आपको फिर बता दें, ये इस साइड वाला जो मिरर के हमने पार्टिसिपेंट किया हुआ है, इस साइड में आपको गाड़ी जो दिख रही है यहाँ हाफ तक, तो वो गाड़ी बहुत पीछे है। आप आराम से बेफिक्र होकर गाड़ी चला सकते हैं। आप हल्का टर्न भी लेना चाहते हैं right side में तो ले सकते हैं। और यदि इस साइड पे गाड़ी है तो आपको टर्न बिल्कुल भी नहीं लेना, रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। आप गाड़ी जहाँ पर चला रहे हैं वहीं पर चलाइए। यदि आप कोई टर्न लेना चाहते हैं, यदि आप कोई गाड़ी में मूवमेंट करना चाहते हैं तो आप उसे इंडिकेटर दीजिए, लेफ़्ट राइट जो भी है आपका, आप उसको सूचित कीजिए पीछे वाली गाड़ी को इशारे के हिसाब से। आप कोई इशारा कीजिए, कोई इंडिकेटर कीजिए, ताकि उस पीछे वाली गाड़ी को समझ लग जाए कि आप कुछ मूवमेंट करने वाले हैं। तो ऐसे आपको एक सभी चीज़ों का ध्यान रखना है। ध्यान रखेंगे तो गाड़ी आप आसानी से चला पाएंगे और आपको कम ज़्यादा स्पेस की भी नॉलेज रहेगी, आप आराम से गाड़ी चला पाएंगे। और उसके बाद अभी हम आपको <coughs> आज की वीडियो में आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको समझ में आया होगा, आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। यदि आपको किसी बात की समझ नहीं लगी या आपको कुछ अधूरा रह गया है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। आपसे एक छोटी सी बेनती है, कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और आपके मन में कोई सवाल है, गाड़ी के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं, ड्राइविंग सीखने के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं, तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ आपके लिए नया लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।